नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज की इस वीडियो में हम कक्षा 12 जो NCERT की पाठ्यपुस्तक है उसके 11वें चैप्टर विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति का महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर चलेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है प्रकाश विद्युत प्रभाव के प्रायोगिक परिणाम एवं उनकी व्याख्या। देखिए विद्यार्थियों, हमने इससे ठीक पहले का जो वीडियो है उसमें देख लिया है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है, उनसे रिलेटेड जो एक्सपेरिमेंट है वो हर्ट्ज के द्वारा किए गए, लिनार्ड के द्वारा किए गए, होलवॉक्स के द्वारा किए गए। लिनार्ड और होलवॉक्स ने प्रकाश विद्युत प्रभाव से रिलेटेड कुछ RESULTS प्राप्त किए। उन RESULTS को हम यहाँ पर समझने वाले हैं, उनकी व्याख्या प्राप्त करने वाले हैं। तो देखिए, इस वीडियो में आप देखेंगे कि जो प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना है उससे जुड़े हुए कुछ तथ्य, उनकी हम यहाँ पर व्याख्या भी करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव है क्या। वैसे हम पहले भी परिभाषित कर चुके हैं, एक बार इसकी डेफिनेशन फिर से समझ लेंगे कि हमारे पास में एक धात्विक पृष्ठ होता है। ये जो पृष्ठ है वो काहे का पृष्ठ है? धातु का पृष्ठ है, धात्विक पृष्ठ है। इस धात्विक पृष्ठ के ऊपर हम प्रकाश का आपतन करवाएंगे। इसके ऊपर हमारे को क्या करना है? प्रकाश का आपतन करवाना है। और जो प्रकाश है, प्रकाश का आपतन वो देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का प्रकाश होना चाहिए। इस आपतित प्रकाश की आवृत्ति क्या होनी चाहिए? देहली आवृत्ति से अधिक होनी चाहिए। जब देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति वाला प्रकाश किसी धातु के पृष्ठ पर आपतित होता है, ये हमारे पास में जो प्रकाश है इसकी आवृत्ति देहली आवृत्ति से अधिक होती है, तब इस धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन बाहर उत्सर्जित हो जाएंगे। इलेक्ट्रॉनों का क्या हो जाएगा? बाहर की ओर उत्सर्जन हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन इसमें से बाहर निकल जाएंगे। तो इस घटना को हम कहते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव। इस घटना को ही क्या कहा जाता है? प्रकाश विद्युत प्रभाव। कि जब किसी धातु के पृष्ठ पर देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का प्रकाश आपतित होता है तो धातु के पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन का बाहर निकलना प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। क्लियर? अब देखिए थोड़ा सा इस हेडिंग में आगे बढ़ते हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव के प्रायोगिक परिणाम। देखिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना को समझने के लिए लिनार्ड और होलवॉक्स ने एक्सपेरिमेंट किया। तो उस एक्सपेरिमेंट की जो बनावट है, व्यवस्था है, वो मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। फिर उनसे जो परिणाम प्राप्त हुए उनकी हम व्याख्या भी करेंगे। पहले मैं आप लोगों के सामने रख देता हूं प्रायोगिक व्यवस्था। तो जो एक्सपेरिमेंट किए गए प्रकाश विद्युत प्रभाव से रिलेटेड उसकी प्रायोगिक व्यवस्था हम आप लोगों के सामने रख देते हैं। देखिए, इन्होंने क्या किया, एक निर्वातित नलिका ली। नलिका किस प्रकार की ली? निर्वातित नलिका ली गई। इस प्रकार की एक निर्वातित नलिका होलवॉक्स और लेनार्ड के द्वारा ली गई। इस नलिका के अंदर दो धात्विक प्लेटें, एक बार इस डायग्राम को आप अच्छे से समझते चले जाइए। हमारे पास में इस प्रकार की एक निर्वातित नलिका है। इस निर्वातित नलिका के अंदर दो प्लेटें लगी हुई है। यहां पर दो प्लेटें कनेक्ट है। इस प्लेट को नाम सी दिया गया, इस प्लेट का नाम ए दिया गया। यहां पर एक दिक परिवर्तक जुड़ा होता है। यहां पर क्या लगा होता है? एक दिक परिवर्तक लगा होता है, जिसकी सहायता से जो आरोपित विभवांतर है उसकी दिशा को हम बदल सकते हैं। फिर यहां पर ध्यान देंगे, यहां पर एक माइक्रो एमीटर जुड़ा होता है। क्या कनेक्ट होता है? माइक्रो एमीटर। और उसके समांतर क्रम में यहां पर एक वोल्ट मीटर संयोजित होता है। यहां पर एक वोल्ट मीटर जुड़ा होता है जो आरोपित वोल्टेज का मापन करता है। फिर देखिए, यहां पर जुड़ा होता है एक विभव विभाजक जो वोल्टेज के मान को कम या ज्यादा करने का कार्य करता है। और अंत में यहां पर जुड़ा होता है एक बैटरी सेल, और वो इस तरीके से हम इनको दिखा सकते हैं। इस तरीके से हम इसको दिखा सकते हैं। ये वाला जो हिस्सा है वो यहां से इस तरीके से कनेक्ट होता है, इसको हम कहते हैं विभव विभाजक। ये हमारे पास में यहां पर एक वोल्ट मीटर जुड़ा होता है, इस तरीके से जुड़ा होगा। ये यहां पर एक माइक्रो एमीटर जुड़ा होता है। यहां पर लगा होगा एक दिक परिवर्तक। दिक परिवर्तक का मतलब है कि इसकी सहायता से हम धारा की दिशा को चेंज कर देते हैं। क्लियर? प्रायोगिक व्यवस्था एक बार देख लीजिए। प्रायोगिक व्यवस्था में क्या लिया गया है? ये हमारे पास में है एक निर्वातित नलिका। इसका मैं नामकरण कर देता हूं। ये एक निर्वातित नलिका है।
निर्वातित नली का निर्वात है इसमें, इट मीन्स इसके अंदर वायु भी उपस्थित नहीं है, निर्वात है। ये यहाँ पर एक धातु की प्लेट लगी हुई है ए, एक अन्य धातु की प्लेट है, सॉरी ये जो प्लेट है इसका नाम है सी, इस प्लेट का नाम है ए। ये यहाँ पर लगा होता है दिक परिवर्तक। क्या लगा है? दिक परिवर्तक। जो दिक परिवर्तक होता है वो आरोपित वोल्टता की दिशा को बदलने का काम करता है। यदि इस वायर को हम सीधा यहां से जोड़ दें, यहां से जोड़ दें, इस वाले को यहां से, इस वाले को यहां से, तो जो आरोपित वोल्टता है उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। क्लियर? ये यहां पर लगा होता है एक माइक्रो एमीटर जो कि अल्प धारा का मापन कर लेता है। ये यहां पर लगा होता है एक वोल्ट मीटर जो आरोपित यहां पर जो बैटरी हमने ली है इसका वोल्टेज का मापन करता है। और देखिए ये है एक विभव विभाजक जिसकी सहायता से आरोपित वोल्टेज को हम कम या ज्यादा करते हैं। इसकी सहायता से ही इसको जब इधर उधर खिसकाएंगे तो यहां से वोल्टेज का मान कम ज्यादा होगा। जब वोल्टेज कम ज्यादा होगा तो यहां पर उसका पता लग जाएगा कि हमने वोल्टेज कम किया ज्यादा किया, तो वो यहां से पता लग जाएगा। तो ये प्रायोगिक व्यवस्था होती है। क्लियर? इतनी आपको समझ में आ जानी चाहिए। अब क्या है कि प्रायोगिक व्यवस्था यहां तक समझ में आ गई, यहां तक समझ में आ जानी चाहिए। फिर हमारे पास में है प्रकाश विद्युत प्रभाव के प्रायोगिक परिणाम। प्रायोगिक परिणाम कब प्राप्त होंगे? जब इसमें प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना गठित होगी। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना, देखिए इस कंडीशन में, इस स्थिति में सर्किट में से विद्युत का प्रवाह नहीं होता है, क्योंकि जैसे यहां से धारा चलेगी, यहां से चलती हुई देखिए इसमें यहां तक जो आवेश है वो यहां पर आ जाएंगे, बट ये क्लोज लूप का निर्माण नहीं करते। यदि यहां से ये वायर कनेक्ट होता तो यहां से धारा एक क्लोज लूप के अंदर आ जाती और विद्युत का प्रवाह हो जाता, बट यहां से यहां तक एक गैप है, थोड़ा सा स्पेस है, और उस स्पेस की वजह से विद्युत का प्रवाह नहीं हो पाता। तो इस कंडीशन में, इस स्थिति में जो एमीटर है उसमें विक्षेप शून्य होता है। एमीटर में विक्षेप कितना होगा? शून्य होगा, क्योंकि इस सर्किट में से विद्युत का प्रवाह नहीं हो रहा है। क्लियर? अब देखिए, जब हम इस प्लेट सी के ऊपर प्रकाश का आपतन करवाते हैं, देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति वाला जब प्रकाश प्लेट सी पर आपतित होता है तो इस प्लेट सी से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है। वो इलेक्ट्रॉन इस प्लेट ए तक पहुंचते हैं। तो यहां से इलेक्ट्रॉन जब प्रवाहित होंगे तो वो इलेक्ट्रॉन इस पूरे सर्किट में से भी बहेंगे, तत्पश्चात इस सर्किट में विद्युत का प्रवाह होगा, एमीटर में विक्षेप प्राप्त होगा। तो देखिए यहां से हम इस वाले हिस्से से देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का प्रकाश आपतित करवाते हैं। ये हमने क्या करवा दिया इसके ऊपर, देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का प्रकाश आपतित करवा दिया है। तो ये यहां पर है आपतित प्रकाश जो कि देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का है, प्लेट सी के ऊपर आपतित करवाते हैं। जब प्लेट सी के ऊपर देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का प्रकाश आपतित होता है तो इस प्लेट में से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है। ये जो मैंने डॉट दिखाए हैं ये इलेक्ट्रॉनों को बता रहे हैं, यहां से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है। इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होकर प्लेट एक ही ओर गति करते हैं, प्लेट एक ही ओर गति करेंगे, इस पर जाकर संग्रहित हो जाएंगे, पूरे सर्किट में से प्रवाहित होंगे, तत्पश्चात विद्युत का प्रवाह होता है। क्लियर? देखिए यहां से कुछ चीजें आपको समझनी है। यहां पर ये हमने प्रायोगिक व्यवस्था बता दी, इसके कार्य करने का तरीका, कार्य विधि बता दी है। अब हम कुछ RESULTS देखेंगे और उन RESULTS को समझने के लिए हमें उनकी जो लैंग्वेज है, जो टर्म्स है, उनको समझना है। हम यहाँ पर एक वर्ड यूज में लेंगे, प्रकाश की तीव्रता। प्रकाश की तीव्रता का मतलब है प्रकाश की मात्रा। अब प्रकाश की, जैसे मान लीजिए कि हम बात करेंगे कि प्रकाश की तीव्रता बढ़ा दी जाए, प्रकाश की तीव्रता कम कर दी जाए, तो इसका क्या मीनिंग है, इसका क्या अर्थ है, वो समझ लीजिए। प्रकाश की तीव्रता का मतलब है प्रकाश की मात्रा, और प्रकाश की मात्रा हम किसे कहेंगे? प्रकाश की मात्रा ज्यादा कब होगी, कम कब होगी? तो देखिए विद्यार्थियों, जो प्रकाश है वो ऊर्जा का ही एक रूप होता है, और ऊर्जा के जो छोटे-छोटे पैकेट्स होते हैं उनको हम फोटोन कहते हैं। मैक्स प्लांक के द्वारा ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेट्स को क्या कहा गया? फोटोन कहा गया। तो जो प्रकाश है उसका कण जो स्वरूप होता है उसको फोटोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ये जो प्रकाश है यहां पर आपतित हो रहा है, ये ऐसे ऊर्जा के छोटे-छोटे पार्टिकल्स के रूप में आगे बढ़ता है, इधर आगे बढ़ रहा है। और ये जो फोटोन है जब किसी इलेक्ट्रॉन से टक्कर करता है तो इसको ऊर्जा देता है और ये बाहर निकाल देता है। फोटोन क्या करता है? इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा देकर उसको बाहर निकाल देता है। देखो कैसे निकाल रहा है वो भी समझ लीजिए। जैसे ये जो, अ, प्रकाश आपतित हो रहा है तो ये फोटोनों के रूप में हो रहा है। जैसे ये क्या है, एक हम समझ रहे हैं यहां पर, तो ये हमारे पास में है फोटोन। ये क्या है? फोटोन। अब इस फोटोन की जैसे ऊर्जा है हमारे पास में 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कितनी ऊर्जा है? 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसकी ऊर्जा है। ये एक धातु है, ये क्या है? धातु। जैसे हम इस धातु को मान लें सीजियम, कौन सी धातु है? सीजियम धातु है। और सीजियम धातु में से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जो आवश्यक ऊर्जा होती है उसको हम Karyfalan कहते हैं, दहली ऊर्जा कहते हैं, पहले पढ़ चुके हैं। तो किसी इलेक्ट्रॉन को धातु के पृष्ठ से बाहर निकालने के लिए जो आवश्यक ऊर्जा होती है उसको हम दहली ऊर्जा कहते हैं। और सीजियम के लिए जो दहली ऊर्जा होती है इसको हम फाई नोड से पुट करते हैं, 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। कितनी होती है? 2.14 electron volt. Clear? It means ये हुआ कि यहां पर जो फोटोन आपतित हो रहा है वो इस इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा देगा। इस इलेक्ट्रॉन को क्या देगा? ऊर्जा। अब ऊर्जा इसको कितनी मिलनी चाहिए? जब 2.14 इलेक्ट्रॉन ऊर्जा इस इलेक्ट्रॉन को मिल जाएगी तो ये इलेक्ट्रॉन इस धातु के पृष्ठ से बाहर निकल जाएगा। देखो इसको बाहर निकालने के लिए कितनी ऊर्जा की आवश्यकता है? 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जबकि हमने यहां पर जो फोटोन आपतित करवाया है उसकी ऊर्जा कितनी कंसीडर कर ली? 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट मान ली। तो 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इस 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा है, तो यहां पर ये जो फोटोन है इससे टक्कर करेगा, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देगा। ये इलेक्ट्रॉन कहां आ गया? बाहर आ गया। क्लियर? अब देखो शेष जो बची हुई ऊर्जा है, जैसे 5 में से 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो इसको बाहर निकालने में खर्च हो गई, कितनी ऊर्जा बच गई है? 5 में से 2.14 घटाएंगे तो आठ छह, दो पॉइंट आठ छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा बच गई। कितनी ऊर्जा बच गई? 2.86। तो ये जो ऊर्जा है, शेष जो ऊर्जा है वो उस इलेक्ट्रॉन को गतिज ऊर्जा प्रदान करती है। क्या प्रदान करेगी? गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा से ये गति करेगा। देखो यहां से इलेक्ट्रॉन को तो ये जो प्रकाश यहां पर आपतित हो रहा है, ये फोटोनों के रूप में आपतित हो रहा है, और फोटोन यहां पर इससे पृष्ठ से जब आकर टकराएंगे तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करेगा। उसके दो काम है, एक तो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना, तो बाहर निकालने में जो ऊर्जा खर्च होती है उसको तो हम दहली ऊर्जा कहते हैं, उसको तो क्या कहेंगे? दहली ऊर्जा, जो कि सीजियम के लिए कितनी होती है? 2.14 होती है। इस दहली ऊर्जा को हम Karyfalan भी कहते हैं। इसको और क्या कहा जाता है? Karyfalan भी कहा जाता है। क्लियर? तो जो फोटोन आपतित होता है धातु के पृष्ठ पर, उसके दो काम है। एक तो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना, तो बाहर निकलने के पश्चात वो इलेक्ट्रॉन गति भी करेगा क्योंकि उसको गतिज ऊर्जा भी मिल जाती है। तो फोटोन की जो ऊर्जा होती है वो दो कामों में प्रयुक्त हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में, और शेष जो ऊर्जा है वो उसको गतिज ऊर्जा प्रदान कर देगी। क्लियर? तो जो प्रकाश है वो फोटोनों के रूप में आपतित होता है, फोटोनों के रूप में चलता है। क्लियर? अब जब मैं बात करूं प्रकाश की तीव्रता की, प्रकाश की तीव्रता, तो प्रकाश की तीव्रता का मतलब है फोटोनों की संख्या।
प्रकाश की तीव्रता बढ़ा दी मतलब प्रकाश की मात्रा बढ़ा दी, फोटोनों की संख्या बढ़ा दी। तो जब भी मैं यहां पर बात करूंगा कि प्रकाश की तीव्रता, इट मीन्स फोटोनों की तीव्रता, प्रकाश की तीव्रता बढ़ा दी, इट मीन्स क्या है, फोटोनों की संख्या बढ़ा दी। और फोटोन क्या है, प्रकाश का कणीय स्वरूप है। देखिए फोटोन की जो डेफिनेशन है, वेल डिफाइंड डेफिनेशन, वो सुन लीजिए कि जो प्लांक है वो ये कहता है कि जो प्रकाश है वो ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेट्स या बंडल्स के रूप में संचरित होता है, और उन बंडल्स को क्या कहा जाता है, प्रकाश या ऊर्जा के क्वांटा कहा जाता है, जिन्हें फोटोन कहा गया। जिन्हें क्या कहा गया, तो फोटोन क्या है, ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेट्स होते हैं। ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेट्स ही क्या हैं, फोटोन। क्लियर? तो यहां पर मैं ये समझा रहा हूं आपको कि जब भी हम बात करेंगे कि प्रकाश की तीव्रता, इट मीन्स फोटोनों की संख्या, फोटोनों की संख्या। क्लियर? जब हम बात करेंगे प्रकाश विद्युत धारा, प्रकाश विद्युत धारा का मतलब ये है कि जब यहां पर प्रकाश आपतित हुआ तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकले, इन इलेक्ट्रॉनों को हम प्रकाशिक इलेक्ट्रॉन कहते हैं, और इस कंडीशन में सर्किट में से जो धारा बहती है उसको हम प्रकाशिक धारा कहेंगे। क्या कहा जाएगा, प्रकाशिक धारा कहा जाएगा। क्लियर? एक बार इस डायग्राम को फिर से देख लीजिए कि ये हमारे पास में है बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, और ये जो देखो पॉजिटिव टर्मिनल है वो देखो कहाँ कहाँ से कैसे कैसे जुड़ा हुआ है। एक तो ये इसके पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा है, ये यहाँ से ऐसे होता हुआ ये जो प्लेट ए है ये वाला जो सीरा है इसका पॉजिटिव है, और ये वाला सीरा देखिए आप यहाँ से ऐसे होता हुआ इससे ये नेगेटिव से जुड़ा है, इससे ये नेगेटिव से जुड़ा है, फिर ऐसे ऐसे करके इस तरीके से ये यहां पर नेगेटिव है। तो इस स्थिति में जब हमने दिक् परिवर्तक को ऐसे रखा तो ये जो प्लेट सी है वो कैथोड की भांति काम कर रही है, जो प्लेट ए है वो एनोड की भांति काम कर रही है। क्लियर? तो ये कैथोड की भांति काम कर रही है, इस पर पहले से ऋणावेश मौजूद है, ऋणावेशित होती है। तो इसके ऊपर जब भी जब भी प्रकाश आपतित होगा देहली आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का होना चाहिए। मतलब देखो इसका मतलब क्या हुआ है कि जैसे मान लीजिए कि ये जो धात्विक पृष्ठ है, ये हमने जो पृष्ठ लिया धात्विक पृष्ठ लिया, इस धात्विक पृष्ठ को हमने ले लिया सीजियम। सीजियम का जो दहली ऊर्जा है वो है 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब जैसे मान लीजिए कि यहां पर जो आपतित होने वाला प्रकाश है इसकी ऊर्जा, ये फोटोन है, अरे फोटोन ही तो है, तो फोटोन की जो ऊर्जा है वो दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। कितनी है? दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जबकि इसकी सीजियम के लिए Karyfalan Dehli ऊर्जा कितनी है? दो पॉइंट एक चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इसको बाहर निकालने के लिए दो पॉइंट एक चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट चाहिए, जबकि यहां से आपतित होने वाले प्रकाश की ऊर्जा कितनी है? दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ऊर्जा ही कम है, इसको बाहर निकालने के लिए इतनी चाहिए, जबकि इसकी तो कम है। तो ऊर्जा इससे ज्यादा होगी तभी तो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा। तो यदि ऊर्जा कम है तो यहां पर प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना घटित ही नहीं होगी, इलेक्ट्रॉन बाहर ही नहीं निकलेगा। तो यदि ऊर्जा कम है it means यहां पर इसकी आवृत्ति कम है। जब आवृत्ति देहली आवृत्ति से कम होती है तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना घटित ही नहीं होगी। क्लियर? तो देखो ऊर्जा, फोटोनों की ऊर्जा, किसकी ऊर्जा? फोटोनों की। फोटोनों की जो ऊर्जा है उसको हम E बराबर एच न्यू से पुट करेंगे। किससे पुट करेंगे? E बराबर एच न्यू, जहां एच प्लांक नियतांक है छह पॉइंट छह दो गुणा दस की घात माइनस चौंतीस जूल इंटू सेकेंड, और न्यू है आपतित फोटोनों की आवृत्ति, क्योंकि जो फोटोन है वो कणों के रूप में चलता है और कंपन गति करता हुआ चलेगा, तभी तो उनकी आवृत्ति होगी। कंपन भी कर रहा है, साथ में कण के रूप में भी चल रहा है। अब देखिए मैं बात करता हूं देहली ऊर्जा की। देहली ऊर्जा जिसे हम क्या कह रहे हैं, इसका दूसरा जो नाम है वो हमने दिया है Karyfalan. इसे और क्या कहा है हमने? Karyfalan भी कहा है। तो देहली ऊर्जा कह दो या इसको हम Karyfalan कह दें, तो ये होता है फाई नोट से लिखा जाता है। सेम फॉर्मूला है, ई की जगह आ जाएगा फाई नोट, एच की जगह एच। अब की बार जो आवृत्ति है वो है न्यू नॉट, न्यू नॉट, इसको हम कहते हैं देहली आवृत्ति। क्या कहेंगे? देहली आवृत्ति। जब आवृत्ति न्यू पर, जो फोटोनों की आवृत्ति देहली आवृत्ति के बराबर होती है तो जो ऊर्जा है उसको हम देहली ऊर्जा कहते हैं। उस ऊर्जा को क्या कहेंगे? जब आवृत्ति देहली आवृत्ति से कम है तो ऊर्जा भी देहली ऊर्जा से कम ही होगी। इसका मतलब यही तो हुआ। क्लियर? तो ये मैंने छोटी-छोटी बहुत सारी चीजें आप लोगों के सामने रख दी है और आपको ये सारी चीजें एकदम क्लियर होनी चाहिए, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। क्लियर? अब आगे बढ़े। चलिए मैं इसको एक बार यहां से हटा देता हूं, फिर आगे बढ़ेंगे। प्रकाश विद्युत प्रभाव के जो प्रायोगिक परिणाम है, अब उन परिणामों को एक एक करके लेते हैं, उनकी व्याख्या भी यहां पर करते हैं। पहला जो रिजल्ट है वो देखिए, पहला रिजल्ट क्या है?
कि प्रकाश विद्युत धारा पर आपतित प्रकाश की आवृत्ति का प्रभाव। पहला जो बिंदु क्या है, प्रकाश विद्युत धारा, प्रकाश विद्युत धारा पर आपतित प्रकाश, आपतित प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव, तीव्रता का प्रभाव। देखिए, समझ लीजिए, हम यहां पर एक ग्राफ खींचने वाले हैं। एक तरफ हम लेंगे प्रकाश विद्युत धारा। प्रकाश विद्युत धारा क्या है? इस एक्सपेरिमेंट के अंदर जो धारा बहती है वो प्रकाश विद्युत प्रभाव की वजह से ही बहती है, और प्रकाश विद्युत प्रभाव से जो इलेक्ट्रॉन है उत्सर्जित होते हैं उन इलेक्ट्रॉनों को हम प्रकाशिक इलेक्ट्रॉन कहते हैं। देखिए यहां पर ध्यान देंगे कि जब प्रकाश यहां से आपतित होगा तो जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं, यहां पर जो भी इलेक्ट्रॉन हमने दिखाए हैं ये सारे के सारे प्रकाशिक इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं, और इनकी वजह से जो धारा बहती है उस धारा को ही हम क्या कहते हैं, प्रकाश विद्युत धारा कहते हैं। और प्रकाश की तीव्रता के साथ में इस धारा पर क्या इफेक्ट पड़ता है वो हम समझने वाले हैं। देखिए कि जैसे हमारे पास में ये धातु का पृष्ठ है, हम तीव्रता बढ़ा, जैसे हमारे पास में ये प्रकाश फोटोन आपतित हो रहा है, तो एक जैसे फोटोन आपतित हुआ तो यहां से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो गया। क्लियर? आपने तीव्रता बढ़ाई, तीव्रता बढ़ाई, इट मीन्स क्या हुआ, आपतित फोटोनों की संख्या बढ़ा दी, आपतित फोटोनों की संख्या बढ़ा दी। तो जैसे ही फोटोनों की संख्या बढ़ाई तो उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो गई, बढ़ गई। तो तीव्रता जैसे जैसे बढ़ रही है उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी बढ़ती जाती है, और उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की जब संख्या बढ़ेगी तो यहां से बहने वाली जो धारा है वो भी बढ़ जाएगी। तो आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है, विद्युत धारा का मान बढ़ जाता है। दोनों के मध्य यदि हम ग्राफ खींचें तो वो एक सीधी रेखा के रूप में प्राप्त होता है, दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। एक बार समझ लीजिए कि प्रकाश विद्युत धारा प्रकाश की तीव्रता के समानुपाती होती है, ये तो रिजल्ट है। अब इसकी व्याख्या समझेंगे कि प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर, अर्थात प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने का मतलब क्या है, आपतित फोटोनों की संख्या बढ़ाने पर। जो फोटोन है, तीव्रता का मतलब क्या है, फोटोनों की संख्या, आपतित फोटोनों की संख्या बढ़ाने पर उत्सर्जित होने वाले जो प्रकाश विद्युत प्रभाव यहां पर हो रहा है, इसमें उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है, जिसके कारण से प्रकाश विद्युत धारा भी बढ़ जाती है। तो प्रकाश की तीव्रता और प्रकाश विद्युत धारा दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। क्लियर? यहां तक समझ में आ गया। अब हम दूसरा बिंदु लेकर चलेंगे। दूसरा जो हमारा बिंदु है वह है प्रकाश विद्युत धारा पर आरोपित वोल्टता, जो यहां पर इसके सिरों पर हमने लगा रखी है, उसका प्रभाव अब यहां पर हम देख लेते हैं। देखिए हमारा जो टॉपिक है, दूसरा जो बिंदु है वो क्या है, प्रकाश विद्युत धारा पर आरोपित विभव का प्रभाव। पर यह भी एक समझने वाला पार्ट ही है, ध्यान देंगे। दूसरा बिंदु, प्रकाश विद्युत धारा पर आरोपित आरोपित विभव का प्रभाव, विभव का प्रभाव। देखिए इसको भी हम एक ग्राफ के जरिए ही यहां पर समझने वाले हैं कि एक तरफ हम ले लेंगे प्रकाश विद्युत धारा और दूसरी तरफ यहां पर हमने ले ली है एक तरफ प्रकाश विद्युत धारा, क्योंकि प्रकाश विद्युत धारा पर हम किसका प्रभाव देख रहे हैं, प्रकाश विद्युत धारा पर आरोपित विभव का हम इफेक्ट देख रहे हैं, आरोपित विभव का प्रभाव देख रहे हैं। तो ये हमने एक तरफ ले लिया आरोपित विभव, आरोपित विभव ले लिया है हमने, एक तरफ हमने ले लिया है प्रकाश विद्युत धारा। क्लियर? अब देखिए यहां पर इस प्लेट सी और इस प्लेट ए के मध्य ये जो वोल्टेज लगा हुआ है, देखो यहां से ऐसे ये इधर घूम गया वायर, ऐसे घूम गया, ये जो वोल्टेज यहां से विभव विभाजक की सहायता से ये जो वोल्टेज हमने लगा रखा है, ये है आरोपित विभव, आरोपित विभवांतर विभव एक ही बात है। क्लियर? चलिए अब आरोपित विभवांतर जब हमने बढ़ा दिया तो देखो यहां से जब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे तो वो इलेक्ट्रॉन इधर क्यों जाएंगे, क्योंकि ये एक धनावेशित प्लेट है और ये एक ऋणावेशित प्लेट है। इस ऋणावेशित प्लेट से प्रतिकर्षित होते हैं, इस धनावेशित प्लेट से आकर्षित होते हैं और उसकी ओर बढ़ते हैं। क्लियर?
इसकी ओर बढ़ेंगे। हालांकि इलेक्ट्रॉन अपने आप उत्सर्जित नहीं होते, इलेक्ट्रॉन तो उत्सर्जित कौन कर रहा है? इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करता है प्रकाश। कौन कर रहा है? प्रकाश कर रहा है, आपतित प्रकाश कर रहा है। बट और उनको ऊर्जा भी कौन प्रदान कर रहा है? ऊर्जा भी जो आपतित प्रकाश है उनके फोटोनों से मिल रही है। बट यहां पर देखेंगे इस प्लेट पर धनावेश होने की वजह से जो इलेक्ट्रॉन है वो आकर्षित होंगे। यदि यहां पर आरोपित विभव बढ़ा दिया, विभव बढ़ा दिया, इसका मतलब है इसके ऊपर जो धनावेश की जो मात्रा है, इन दोनों के बीच में जो विभवांतर है वो बढ़ गया, इलेक्ट्रॉनों को ऊर्जा मिलती है, तत्पश्चात ये तेजी से गति करेंगे। जब आरोपित विभव बढ़ा देते हैं, आरोपित विभव क्या कर देते हैं? बढ़ा देते हैं। देखिए मैं बात करता हूं, जैसे मान लीजिए हमने विभव लगाया ही नहीं, हमने आरोपित विभव शून्य कर दिया, यहां पर जो वोल्टेज है वो शून्य रखा। जब शून्य रखते हैं तो भी इलेक्ट्रॉन तो यहां से उत्सर्जित होंगे, तो भी इलेक्ट्रॉन क्या होंगे? उत्सर्जित होंगे। और जब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे तो पूरे सर्किट में से फ्लो भी होंगे और उनके फ्लो होने की वजह से धारा भी प्रवाहित होगी। तो जब आरोपित विभव आपने शून्य कर रखा है तो भी धारा प्रवाहित हो रही है, तो भी क्या हो रही है? धारा प्रवाहित हो रही है। अब इस विभवांतर का मान आप बढ़ा देते हैं प्लेट ए व सी के ऊपर, आरोपित विभवांतर का मान जब भी बढ़ता है तो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों को इन उन इलेक्ट्रॉनों के ऊपर ज्यादा बल लगेगा, ज्यादा बल लगेगा तो ये तेजी से गति करेंगे, और तेजी से गति करेंगे तो धारा का मान एक बार तेजी से बढ़ेगा। एक बार क्या होगा? तेजी से बढ़ेगा। तो यहां पर धारा का मान तेजी से बढ़ता है, तेजी से बढ़ता है। देखो इसका मतलब समझना कि इलेक्ट्रॉन तो उतनी संख्या में, जैसे एक सेकंड में यहां से 100 इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं, फिर अगली एक सेकंड में भी 100 ही उत्सर्जित हो रहे हैं, बट जैसे ही आप विभवांतर लगा देंगे तो यहां से जो पहले एक एक सेकंड में 100 100 इलेक्ट्रॉन, यहां से जितने इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में उत्सर्जित हो रहे थे उतने इलेक्ट्रॉन एक सेकंड में यहां पहुंच रहे थे। बट जब आप विभवांतर बढ़ा देंगे तो इन इलेक्ट्रॉनों को ऊर्जा मिलेगी और तेजी से गति करेंगे, तेजी से गति करेंगे तो 100 की बजाय 120 पहुंचेंगे, 120 पहुंचेंगे तो धारा क्या होगी? बढ़ेगी। धारा क्या होगी? बढ़ेगी। तो एक बार तो धारा का मान बढ़ जाता है, फिर धारा का मान क्या हो जाएगा? स्थिर हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहां से उत्सर्जित तो सीमित मात्रा में ही हो रहे हैं, उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो सीमित मात्रा में है। तत्पश्चात जो धारा है वो प्रारंभ में बढ़ती है, फिर धारा का मान स्थिर हो जाता है। तो इस धारा को हम कहते हैं संतृप्त धारा। जब धारा का मान फिक्स हो जाता है, नियत हो जाता है, तो इस धारा को हम क्या कहेंगे? संतृप्त धारा कहेंगे। क्लियर? प्रारंभ में धारा का मान बढ़ेगा, फिर धारा का मान क्या हो जाएगा? नियत हो जाएगा। क्लियर?
अब देखिए, इन दोनों प्लेटों पर आरोपित जो विभव है उसकी दिशा हम चेंज कर दें। दिक् परिवर्तक की सहायता से हम क्या कर दें, इसको ऐसे जोड़ दें, इसको इस तरीके से जोड़ दिया। अब देखिए ये जो पॉजिटिव वाला टर्मिनल है, यहां से होता हुआ, इससे होता हुआ इधर ये वाला जो पार्ट है वो तो प्लेट जो सी है वो तो हो गई पॉजिटिव, यहां से ये जो प्लेट है वो हो गई नेगेटिव। अब ये वाली प्लेट क्या हो गई, नेगेटिव हो गई। ठीक है, हम ऋणात्मक दिशा के अंदर विभव का मान बढ़ा रहे हैं, ऋणात्मक दिशा में विभव की वैल्यू को इंक्रीज कर रहे हैं। तो देखिए अब ये जो प्लेट है वो इन इलेक्ट्रॉनों को प्रतिकर्षित करेगी और ये जो प्लेट है वो इन इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करेगी। इसका मतलब ये हुआ है कि अब ये जो विभव है वो इनके मध्य अवरोध उत्पन्न कर रहा है। क्या उत्पन्न कर रहा है? अवरोध उत्पन्न कर रहा है। ये इसको आने, ये प्लेट इसको पास में नहीं आने देती, प्रतिकर्षित कर रही है, ये इनको दूर नहीं जाने दे रही, आकर्षित कर रही है। हालांकि प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना तो हो रही है, बट यहां तक इलेक्ट्रॉन बड़ी मुश्किल से पहुंच पाएंगे। तो जैसे जैसे आप इस दिशा में, पहले वाले की विपरीत दिशा में जो विभव है उसको हम ऋणात्मक विभव कहेंगे, तो ऋणात्मक विभव का मान बढ़ाएंगे। जैसे जैसे इसका वोल्टेज इस पर ऋणावेश बढ़ेगा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पहुंचना ही बंद हो जाएंगे, कम होते जाएंगे, और जब इलेक्ट्रॉन पहुंचना ही बंद हो जाएंगे तो यहाँ पर आने वाली धारा का मान भी धीरे धीरे क्या हो जाएगा, कम होता हुआ शून्य हो जाएगा। धारा का मान भी क्या हो जाएगा, कम होता हुआ शून्य हो जाएगा। क्लियर? तो जब धारा का मान है, देखो ये इधर का जो विभव होता है इसको हम कहते हैं ऋणात्मक विभव। इसे हम क्या कहेंगे, ऋणात्मक विभव कहेंगे। क्या कहा जाएगा, ऋणात्मक विभव कहा जाएगा। और देखिए इस विभव को हम we not से पुट करते हैं, जिसके ऊपर धारा का मान जीरो हो जाता है। इसको हम कहते हैं Antak vibhav. इसे क्या कहा जाता है, Antak vibhav. इसका दूसरा नाम भी है Nirodhi vibhav, Nirodhi vibhav. इसको हम वी नॉट से पुट करेंगे। देखिए इसकी डेफिनेशन क्या है, ऋणात्मक विभव का वह मान जिस पर प्रकाश विद्युत धारा का मान क्या हो जाए, शून्य हो जाए। तो देखिए आपने नेगेटिव डायरेक्शन में इतना वोल्टेज लगा दिया है कि इस प्लेट से इस प्लेट पर इलेक्ट्रॉन पहुंच ही नहीं पा रहे हैं, तत्पश्चात इस सर्किट में से विद्युत का प्रवाह नहीं हो रहा है, यहां पर शून्य विक्षेप मिलेगा। तो उस वोल्टेज को हम कहते हैं निरोधी विभव या Antak vibhav. इसकी डेफिनेशन है, एक बार फिर से सुन लीजिए। ऋणात्मक विभव का वह मान जिस पर प्रकाश विद्युत धारा शून्य हो जाए। ऋणात्मक विभव का वह मान जिस पर प्रकाश विद्युत धारा कितनी हो जाए, शून्य हो जाए। तो देखो यहां पर इस विभव के ऊपर प्रकाश विद्युत धारा की वैल्यू क्या हो गई है, शून्य हो गई है। क्लियर? तो ये हमारे पास में प्रकाश विद्युत धारा और आरोपित विभवांतर के मध्य ग्राफ खींचने पर इस प्रकार का ग्राफ प्राप्त होता है। धनात्मक विभव रखने पर पहले धारा का मान बढ़ता है, फिर धारा स्थिर हो जाती है, उस धारा को हम संतृप्त धारा कहते हैं। और ऋणात्मक दिशा में यदि आप विभव का मान बढ़ाते हैं तो धारा का मान धीरे धीरे कम हो जाता है और एक स्थिति ऐसी आती है कि उस पर शून्य हो जाता है। और जिस विभव पर, ऋणात्मक विभव पर धारा का मान शून्य होता है, उस विभव को हम Antak vibhav कहते हैं, निरोधी विभव कहा जाता है। वी नोट से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करेंगे? वी नोट से प्रदर्शित करते हैं। तो एक बार फिर से Antak vibhav या जो निरोधी विभव, इसकी डेफिनेशन सुन लीजिए। ऋणात्मक विभव का वह मान जिस पर प्रकाश विद्युत धारा का मान शून्य हो जाए, निरोधी विभव या Antak vibhav कहलाता है। क्लियर? समझ में आ जाना चाहिए। देखो यहां पर हमें एक रिजल्ट आप लोगों के सामने रखता हूं कि यदि इन दोनों के मध्य हम निरोधी विभव के बराबर, निरोधी विभव के बराबर यदि आपने विभव लगा दिया तो किसी इलेक्ट्रॉन को यहां से यहां तक लाने में जो किया गया कार्य है वो कितना होगा। चलिए निरोधी विभव या Antak vibhav की डेफिनेशन आपको आ गई समझ में। मैं अब आप लोगों के सामने यहां पर एक रिजल्ट पुट कर रहा हूं। देखिए कि यहां से यहां तक किसी इलेक्ट्रॉन को लाने में जो किया गया कार्य है, कार्य बराबर, देखिए कार्य के फॉर्मूले हमने इस तरीके के पढ़े हैं। कार्य बराबर होता है Q into V, Q into V। ये विभवांतर की डेफिनेशन W अपॉन में Q के अकॉर्डिंग आया। तो किसी आवेश को यहां से यहां तक लाने में जो किया गया कार्य है W बराबर Q into V होता है। और जब आप यहां पर क्या लगा देते हैं, निरोधी विभव के बराबर विभव लगा देते हैं, किस कितना विभव लगा देते हैं, निरोधी विभव के बराबर we not विभव लगा देते हैं, तब किसी इलेक्ट्रॉन को सी प्लेट से ए प्लेट तक लाने में जो किया गया कार्य है वो है ई वी नॉट। कितना काम करना पड़ेगा, ई वी नॉट करना पड़ेगा। अब देखिए यहां से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन को कम से कम इतनी ऊर्जा देनी पड़ेगी ई वी नॉट के बराबर ताकि वो यहां तक पहुंच जाए। तो उसकी गतिज ऊर्जा, जो मैक्सिमम गतिज ऊर्जा है वो ई वी नॉट के बराबर होगी। देखो आपने तो इतना लगा दिया ई वी नॉट, फिर भी आप इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊर्जा दे रहे हैं, इतनी गतिज ऊर्जा दे रहे हैं कि वो प्लेट सी से ए तक पहुंच जाए। तो उस ऊर्जा को हम कहते हैं गतिज ऊर्जा, अधिकतम गतिज ऊर्जा। और जो अधिकतम गतिज ऊर्जा है वो होती है एक बट्टा दो, एक बट्टा दो M V maximum square, V maximum square. Clear? इसको हम के मैक्सिमम के बराबर ऊर्जा दे रहे हैं। देखो एक रिलेशन हमारे पास में ये आ चुका है, इस रिलेशन को भी आप एक बार समझो। ये है हमारे पास में किसी इलेक्ट्रॉन को प्लेट सी से ए तक लाने में किया गया कार्य, मतलब आपने निरोधी विभव लगा दिया, तब किसी इलेक्ट्रॉन को सी से ए तक लाने में जो काम है वो ई वी नोट के बराबर करना पड़ेगा। क्लियर? अब दूसरे तरीके से हम क्या कह सकते हैं कि यहां से यहां तक इलेक्ट्रॉन को पहुंचाने में जो काम करना पड़ता है, इस इलेक्ट्रॉन को इतनी गतिज ऊर्जा, मैक्सिमम गतिज ऊर्जा दे दीजिए ताकि वो यहां से यहां तक पहुंच जाए। तो जो मैक्सिमम गतिज ऊर्जा है उसको हमने लिख दिया half M V maximum square. ये जो एम है वो इस इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, वी मैक्सिमम है इस इलेक्ट्रॉन का अधिकतम वेग, ये के मैक्सिमम है अधिकतम गतिज ऊर्जा, ये वी नोट है निरोधी विभव, ई है इलेक्ट्रॉन का आवेश। देखो इस वी का मतलब समझ लेना आप, ये वी नोट निरोधी विभव है और ये वी मैक्सिमम है जो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन है उसका अधिकतम वेग, एम द्रव्यमान है, के मैक्सिमम उसकी अधिकतम गतिज ऊर्जा है। क्लियर? तो ई वी नोट बराबर होगा half M V maximum square, जो कि के मैक्सिमम के बराबर है। ये जो रिलेशन है वो आगे हमारे काम में आएगा। क्लियर? जब हम अगला जो टॉपिक है प्रकाश विद्युत समीकरण जब भी पढ़ेंगे तब ये टॉपिक, ये जो रिलेशन है वो यूज में आएगा। बताइए क्या आपको ये सेकंड बिंदु समझ में आ गया? प्रकाश विद्युत धारा पर आरोपित विभव का प्रभाव, आरोपित विभव का प्रभाव समझ में आ गया। तीसरे बिंदु की ओर बढ़ते हैं। जो तीसरा जो बिंदु है वो क्या है, देखिए, निरोधी विभव पर, किस पर देखेंगे? निरोधी विभव पर आपतित प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव। निरोधी विभव पर आपतित प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव। तीसरा बिंदु क्या है? देखिए तीसरा बिंदु हमारे पास में है निरोधी विभव पर। किस पर देख रहे हैं? निरोधी विभव पर आपतित प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव, तीव्रता का प्रभाव।
Nirodhi विभव पर आपतित प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव। देखिए Nirodhi विभव हमने परिभाषित कर दिया कि ऋणात्मक विभव का वह मान जिस पर प्रकाश विद्युत धारा कितनी हो जाती है, शून्य हो जाती है। जब हम धनात्मक विभव का मान बढ़ाते हैं तो प्रारंभ में धारा बढ़ती है, फिर धारा का मान नियत हो जाता है, संतृप्त हो जाता है। क्लियर? अब देखिए हम यहां पर देख रहे हैं कि जब आपतित प्रकाश की तीव्रता यदि बढ़ा दें तो क्या Nirodhi विभव पर कोई इफेक्ट पड़ेगा? तो यहां से देखिए कि आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब है कि यहां पर आपतित होने वाले फोटोनों की संख्या बढ़ रही है, फोटोनों की संख्या बढ़ रही है। फोटोनों की संख्या बढ़ेगी तो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाएगी। फोटोनों की संख्या बढ़ेगी तो क्या बढ़ेगी? उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ जाएगी। उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की जब संख्या बढ़ेगी तो प्रकाश विद्युत धारा बढ़ जाती है, प्रकाश विद्युत धारा बढ़ जाएगी। तो फोटोनों की तीव्रता बढ़ा रहे हैं तो आपतित फोटोन बढ़ जाएंगे, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएंगे, प्रकाश विद्युत धारा बढ़ जाएगी। बट इन उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा नहीं बढ़ रही, ऊर्जा नहीं बढ़ेगी तो जो Nirodhi विभव है उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ऋणात्मक विभव फिर भी उतना का उतना ही रहना है, ऋणात्मक विभव फिर भी क्या रहना है, Nirodhi विभव की वैल्यू उतनी की उतनी रहनी है। तो आपने इसी तरीके से ही जोड़ रखा है सर्किट को, फिर भी आप यदि तीव्रता बढ़ा रहे हैं तो जो धारा है वो इस तरीके से प्रवाहित होगी, बट Nirodhi विभव उतना ही रहेगा, Nirodhi विभव उतना ही रहेगा, Nirodhi विभव के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो ये हमने तीव्रताएं अलग-अलग ले ली, I one तीव्रता पर, आई टू तीव्रता पर, I three तीव्रता पर, आई फोर पर। आपने तीव्रताएं तो बढ़ाई तो धाराएं बढ़ गई है, धाराएं क्या हो गई है, बढ़ गई है। ये मैंने इंटेंसिटी लिखी है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट। Then ये जो प्रकाश विद्युत धारा है, संतृप्त धारा है, इसका मान बढ़ता जाता है, बट Nirodhi विभव के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो तीसरा बिंदु क्या था, Nirodhi विभव पर आपतित प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव। तो आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर Nirodhi विभव पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, जबकि धारा बढ़ जाती है, जो कि हमने पहले बिंदु में ही देख लिया था। कौन से बिंदु में देख लिया? पहले बिंदु में ही देख लिया। क्लियर? अब हम अगले बिंदु की ओर चलते हैं। एक बार इन सबको यहां से हटा देते हैं। चौथे बिंदु की ओर चलते हैं। चौथा बिंदु है Nirodhi विभव पर आपतित प्रकाश की आवृत्ति का प्रभाव। चौथा बिंदु देखिए, Nirodhi विभव पर, Nirodhi विभव पर आपतित आपतित प्रकाश की आवृत्ति का प्रभाव, आवृत्ति का प्रभाव। देखिए इसे समझ लीजिए क्या है। Nirodhi विभव के ऊपर आपतित प्रकाश की यदि आवृत्ति हम बढ़ा दें तो उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। देखिए मैं यहां पर आप के सामने एक ग्राफ लेकर चल रहा हूं। ये हमारे पास में एक ग्राफ है जो हमने प्रकाश विद्युत धारा, एक तो हमने क्या ली है प्रकाश विद्युत धारा, और दूसरा हमने लिया है आरोपित विभव, आरोपित विभव हमने लिया है। तो इनके बीच में जब ग्राफ हम खींचते हैं तो इसी प्रकार का ग्राफ प्राप्त होता है। ये अभी हमने देख लिया, दूसरे बिंदु में देखा था। क्लियर? यहां पर हम क्या कर रहे हैं, आपतित प्रकाश की आवृत्ति के में चेंजेस करते हैं। आपतित प्रकाश की आवृत्ति में यहां पर हम बदलाव करेंगे। तो जब आपतित प्रकाश की आवृत्ति में यदि परिवर्तन किया जाए, बदलाव किया जाए, तो इस Nirodhi विभव पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, इस Nirodhi विभव के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है, ये देख लेते हैं। देखो, आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ाएंगे, आपतित प्रकाश की क्या बढ़ा रहे हैं आप, आवृत्ति बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब है ऊर्जा का मान बढ़ जाएगा। किसका मान बढ़ जाएगा? ऊर्जा इंक्रीज हो जाएगी। तो जो आपतित प्रकाश है उसकी जो ऊर्जा होती है E बराबर होती है एच न्यू, E बराबर क्या होती है, एच न्यू। तो यहां से जब आप इस आवृत्ति मतलब न्यू का मान जब आप बढ़ाएंगे तो न्यू बढ़ेगा, तो ई का मान बढ़ जाएगा, ऊर्जा का मान बढ़ जाएगा। ठीक है, अब ये जो ऊर्जा है, ये ऊर्जा है वो फोटोनों की ऊर्जा है। किसकी ऊर्जा है? फोटोनों की ऊर्जा। ये ऊर्जा दो काम में प्रयुक्त होती है। कितने काम में काम में आती है? दो काम में। एक तो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में, एक तो किसमें आती है काम में, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में, जिसको हम कहते हैं Karyfalan. जिसको क्या कहते हैं? Karyfalan कहते हैं। और ये इसको हम देहली ऊर्जा भी कह देते हैं। दूसरा नाम इसका क्या है? देहली ऊर्जा। दूसरा काम क्या करता है? दूसरा इसका काम है जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं उनको गतिज ऊर्जा प्रदान करना, गतिज ऊर्जा देने में। किस काम में आएगा? गतिज ऊर्जा देने में। तो गतिज ऊर्जा दे दी जाएगी। देखो इसका मतलब समझना, मैंने एक एग्जाम्पल से भी आपको बताया।
कि जब जो भी फोटोन आपतित होगा तो उसकी ऊर्जा दो काम में प्रयुक्त हो जाएगी। कार्यफलन मतलब इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देगा, बाद में उसको गतिज ऊर्जा प्रदान कर देगा। तो यहां से इलेक्ट्रॉन मतलब फोटोन आपतित हो रहे हैं तो वो फोटोन को क्या करेगा, फोटोन उस इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित कर देगा, साथ में गतिज ऊर्जा प्रदान कर देगा। ठीक है, अब इस आपतित फोटोन की ऊर्जा बढ़ा दी। जैसे मान लीजिए कि किसी धातु का कार्यफलन है तीन, कार्यफलन कितना है तीन। जब धातु का कार्यफलन है तीन और आपतित फोटोन की ऊर्जा है जैसे सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जैसे मैंने एक ये हमने कंसीडर कर लिया एग्जाम्पल के लिए, तो ये जो इसकी एनर्जी है वो है सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट और ये है तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो बाहर निकालने में और चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट गतिज ऊर्जा के अंदर चला जाएगा। ठीक है, अब आपने क्या किया, आपतित फोटोन की ऊर्जा बढ़ा दी, सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ऊर्जा बढ़ाकर मतलब आवृत्ति बढ़ा दी तो ऊर्जा बढ़ जाएगी। सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ऊर्जा कितनी कर दी, आठ इलेक्ट्रॉन वोल्ट कर दी। आठ इलेक्ट्रॉन वोल्ट कर दी तो कार्यफलन में तो अब भी उतनी ही काम में आएगी। इलेक्ट्रॉन को धातु के पृष्ठ से बाहर निकालने में जो खर्च ऊर्जा है, कार्यफलन है, देहली ऊर्जा, वो तो उतनी है। इसका मतलब कौन सी ऊर्जा बढ़ेगी, आपतित फोटोनों की ऊर्जा बढ़ाने पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। आपतित फोटोनों की यदि आप आवृत्ति बढ़ा रहे हैं तो उनकी ऊर्जा बढ़ेगी और उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा बढ़ेगी। अब देखो यहां से जो इलेक्ट्रॉन है उनकी गतिज ऊर्जा बढ़ गई, तो जो इलेक्ट्रॉन यहां तक नहीं पहुंच रहे थे अब वो भी पहुंचने लग जाएंगे। अब वो भी क्या होंगे, पहुंचने लग जाएंगे। हालांकि इलेक्ट्रॉन तो अब भी उतने ही उत्सर्जित हो रहे हैं, जैसे पहले जितने उत्सर्जित हो रहे थे ना उतने ही हो रहे हैं, बट अब उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की जो गतिज ऊर्जा वो बढ़ गई है। उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा क्या हो गई है, बढ़ गई है। तो पहले Nirodhi विभव पर धारा का मान शून्य हो जाता, अब कुछ इलेक्ट्रॉन ऊर्जा बढ़ाने पर कुछ इलेक्ट्रॉन अब भी पहुंच रहे हैं, ऊर्जा बढ़ गई तो उनकी गतिज ऊर्जा बढ़ गई, तत्पश्चात Nirodhi विभव का मान बढ़ जाता है। अभी हमने एक देखा के मैक्सिमम बराबर ई वी नॉट, तो ये बढ़ गया तो ये भी बढ़ जाएगा, Nirodhi विभव भी बढ़ जाएगा, किसका मान बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से जब आप आवृत्ति बढ़ाएंगे तो Nirodhi विभव का मान, पहले जैसे Nirodhi विभव था वी जीरो वन और आवृत्ति थी न्यू जीरो वन, आवृत्ति आपने कर दी न्यू जीरो टू, तो Nirodhi विभव भी क्या हो गया वी जीरो टू। क्लियर। आप आपतित प्रकाश की आवृत्ति और बढ़ा देते हैं, न्यू जीरो थ्री कर देते हैं, तो जो Nirodhi विभव है वो और बढ़ जाएगा। तो जैसे जैसे आप आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ाएंगे Nirodhi विभव का मान बढ़ता चला जाएगा, Nirodhi विभव का मान बढ़ता चला जाएगा, इंक्रीज होता चला जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि आपतित प्रकाश की जो आवृत्ति है और Nirodhi विभव है दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। हालांकि कोई भी इलेक्ट्रॉन दहली ऊर्जा से कम ऊर्जा पर उत्सर्जित नहीं होता, अर्थात दहली आवृत्ति से कम आवृत्ति पर इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नहीं होता, लेकिन Nirodhi विभव और आवृत्ति दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। दोनों क्या होंगे? एक दूसरे के समानुपाती। तो ऐसा ग्राफ प्राप्त होगा। क्लियर? यहां तक समझ में आ जाना चाहिए। अभी मैं इसको यहां से हटा दूं। एक जो रिजल्ट यहां से निकल रहा है कि आवृत्ति बढ़ाने पर, ये देखो ये आवृत्ति बढ़ते क्रम में है और Nirodhi विभव भी ऋणात्मक दिशा में बढ़ रहा है। तो अब देखिए, यदि मैं एक ग्राफ यहां पर लूं, हम यहां पर एक ग्राफ ले लेते हैं। ये हमने ले लिया इस तरफ Nirodhi विभव, एक तरफ हमने क्या ले लिया, Nirodhi विभव ले लिया है वी नॉट, और दूसरी तरफ हमने ले ली है आवृत्ति। आवृत्ति को हम लिख रहे हैं न्यू से। दोनों के बीच में जब ग्राफ खींचा जाएगा तो एक इस प्रकार की रेखा प्राप्त होगी, ऐसी रेखा प्राप्त होगी। देखो ये जो आवृत्ति है वो तो है दहली आवृत्ति। दहली आवृत्ति से जब आप अधिक आवृत्ति लेंगे, जैसे आवृत्ति न्यू जीरो वन ले ली तो उसके संगत जो Nirodhi विभव है वो वी जीरो वन. आपने आवृत्ति और बढ़ा दी, न्यू जीरो टू कर दी, तो Nirodhi विभव भी बढ़कर वी जीरो टू हो जाएगा। देखो ये न्यू है जबकि ये वी है। क्लियर? तो आप जैसे जैसे आवृत्ति बढ़ाएंगे Nirodhi विभव का मान भी उसी क्रम में बढ़ता चला जाएगा। बताइए समझ में आ गया ये ग्राफ? समझ आ गया? क्लियर? अब यदि मैं अलग-अलग धातुओं के लिए Nirodhi विभव और आवृत्ति के मध्य ग्राफ खींचूं तो उनकी जो दहली आवृत्ति होती है वो अलग-अलग होती है, उनके लिए ग्राफ भी अलग-अलग आएंगे। जैसे मैं, मैं यहां पर, ये तो किसी एक धातु के लिए है, ये तो किसी किसके लिए है, ए धातु के लिए, और ये है बी धातु के लिए। तो ग्राफ तो सीधी रेखा में ही प्राप्त होंगे, बट इसके लिए जो दहली आवृत्ति है ना वो तो है न्यू जीरो ए, इसके लिए है न्यू जीरो बी। आ गई क्या बात समझ में? ये nu one nu two nu three करो आप इसको, ठीक है, क्लियर। तो देखिए विद्यार्थियों, जब हम आपतित प्रकाश की आवृत्ति को इंक्रीज करते हैं तो Nirodhi विभव का मान बढ़ जाता है। दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। अलग अलग धातुओं के लिए दहली आवृत्ति अलग अलग होती है, बट Nirodhi विभव तथा आवृत्ति के मध्य खींचा गया ग्राफ एक सरल रेखा के रूप में प्राप्त होता है। इस रेखा का समीकरण भी हम आपको बताएंगे, इसका ढाल भी जब हम प्रकाश विद्युत समीकरण पढ़ेंगे तो वहां पर इसकी चर्चा करेंगे। अब विद्यार्थियों, अभी तक जो हमने पढ़ा इसका हम सारांश एक बार आप लोगों के सामने रख देते हैं। प्रकाश विद्युत जो प्रभाव है उससे जो परिणाम प्राप्त होते हैं उनके मैं यहाँ पर संक्षिप्त में एक बार उनको रिपीट कर देता हूँ। विद्यार्थियों, अब यहाँ पर हम देख लेते हैं जो PHOTOELECTRIC EFFECT है उनके इस प्रयोग से कौन-कौन से RESULTS बाहर निकलते हैं। देखिए जो परिणाम है वो देख लीजिए, हमने हालांकि उनकी व्याख्या कर दी है, संक्षिप्त में मैं आप लोगों के सामने रख देता हूं। प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए आवश्यक है कि आपतित प्रकाश की आवृत्ति दहली आवृत्ति से अधिक होनी चाहिए। आप प्रकाश की आवृत्ति क्या होनी चाहिए? प्रकाश की आवृत्ति, प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए उसकी आवृत्ति दहली आवृत्ति से अधिक होनी चाहिए। दहली आवृत्ति से क्या होनी चाहिए? दहली आवृत्ति से अधिक होनी चाहिए। प्रकाश की आवृत्ति दहली आवृत्ति से अधिक होनी चाहिए, अधिक होनी चाहिए। दूसरा बिंदु क्या देखा हमने? दूसरा बिंदु मैं यहां पर पुट कर रहा हूं कि आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर प्रकाश विद्युत धारा बढ़ जाती है, दोनों एक दूसरे के समानुपाती होती है। तो प्रकाश विद्युत धारा, प्रकाश विद्युत धारा ये समानुपाती होती है आपतित प्रकाश की तीव्रता के, आपतित प्रकाश की तीव्रता के ये समानुपाती होती है। तो ये है दूसरा बिंदु कि प्रकाश विद्युत धारा और प्रकाश की जो तीव्रता है दोनों एक दूसरे के समानुपाती होती है। क्लियर? तीव्रता बढ़ाने पर संतृप्त धारा बढ़ जाती है। आपतित प्रकाश की यदि तीव्रता बढ़ाएं, जो आपतित प्रकाश है, प्रकाश की तीव्रता यदि आप बढ़ा देते हैं तो संतृप्त धारा बढ़ जाती है। संतृप्त धारा का मान क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। क्लियर?
चौथा बिंदु क्या है कि आपतित प्रकाश की तीव्रता का Nirodhi विभव पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तीव्रता, जो आपतित प्रकाश की तीव्रता है इसका Nirodhi विभव पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। Nirodhi विभव पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। क्लियर? कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ये हमने देख लिया था। क्लियर? हमने जब तीव्रता बढ़ाई तो Nirodhi विभव पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ा था, बट धारा बढ़ जाती है, संतृप्त धारा बढ़ जाती है। क्लियर? फिर अगला जो बिंदु है वो देखिए कि जब हम आपतित प्रकाश की आवृत्ति बढ़ा देते हैं तो Nirodhi विभव बढ़ जाता है। तो आपतित प्रकाश की आवृत्ति Nirodhi विभव के समानुपाती होती है। तो Nirodhi विभव का जो मान है वो किसके समानुपाती होगा? आपतित प्रकाश की आवृत्ति के। आपतित प्रकाश की आवृत्ति के समानुपाती होता है। क्लियर? समझ आ जाना चाहिए। अगला बिंदु देखिए कि जो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन है उनकी गतिज ऊर्जा, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा आपतित फोटोनों की ऊर्जा के आवृत्ति के समानुपाती होती है। ऊर्जा के समानुपाती होती है, आवृत्ति के समानुपाती होती है, एक ही बात है। तो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा, उत्सर्जित जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा समानुपाती होती है। ये जो ऊर्जा है वो किसके समानुपाती होगी? उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा ये समानुपाती होती है आपतित प्रकाश की ऊर्जा के। आपतित प्रकाश की ऊर्जा, ऊर्जा का मतलब हो गया आवृत्ति, ऊर्जा का मतलब क्या हो गया? आवृत्ति के समानुपाती होता है। एक रिजल्ट और देख लीजिए कि फोटोनों के आपतन में और इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन में कोई समय पश्चता नहीं होती। जैसे ही यहां पर जो फोटोन आपतित होंगे उसी समय ही तुरंत इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है, कोई समय में डिफरेंस नहीं होता। दस की घात माइनस आठ सेकेंड के समय में ही इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन हो जाता है। तो विद्यार्थियों ये थे कुछ प्रकाश विद्युत प्रभाव से प्राप्त रिजल्ट्स, और हमने लेनार्ड और होलवॉक्स के एक्सपेरिमेंट में जो भी बारीकियां थी उसको अच्छे से समझने का प्रयास किया है। मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम आपको हमारे YouTube channel के व्हाट्सएप नंबर दे देते हैं जिससे आप हस्तलिखित नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, सिर्फ व्हाट्सएप करना है, कॉल नहीं करना है।
कॉल किसी भी कंडीशन में नहीं करना है। व्हाट्सअप करके आप इन नंबर पर से आप हस्तलिखित नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।